दोस्तों, अगर इंडिया जैसी कंट्री की ओवरऑल इकोनॉमी ग्रो करती है तो ऐसे में हमारे बैंक्स और एन के ग्रोथ होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अगर हम फोकस करें ऐसे stocks पे जो कि बैंकिंग सेक्टर से बिलोंग करते हैं और उनमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के तहत लंबे समय के लिए होल्ड करें तो हम आने वाले समय के लिए एक अच्छा खासा पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम दो बैंकिंग सेक्टर के stocks के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। ये stocks सौ रुपये से कम दाम पे ट्रेड कर रहे हैं और साथ ही साथ हम यहाँ पे ये जानने की कोशिश करेंगे कि बैंकिंग सेक्टर में आने वाले समय में ग्रोथ के पोटेंशियल से इन दोनों stocks में कितना ग्रोथ हो सकता है ओवरऑल। तो वीडियो को यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आप लोग के कमेंट से हमें पता चल रहा है कि आप लोग को इन्फॉर्मेशन समझ में आ रही है, आप लोग सीख रहे हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप में से कई लोग कमेंट्स करते हैं कि सर हमें प्रॉफिट हो रहा है, हमें इतने का प्रॉफिट हुआ। देखिए यहाँ पे हम जो डिस्कशंस करते हैं किसी तरह के रिकमेंडेशंस नहीं होते, ये आप में से बहुत लोगों को पता है। और जो लोग सीखते हैं वो लोग जेन्युइनली stock market में अच्छे इन्वेस्टमेंट्स करते हैं और उन लोगों के कमेंट्स आप अगर पढ़ेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि सीखना ही एकमात्र तरीका है stock market में प्रॉफिट जनरेट करने का, टिप्स एंड ट्रिक्स काम नहीं आते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और लाइक अभी से कर दीजिए। आप लोग इनकेस लाइक करते हैं तो मोटिवेशन तो है ही ऑब्वियसली, मोटिवेशन ना होता तो हम लोग वीडियोस ना बना रहे होते। मोटिवेशन के साथ ही साथ हमें ये भी पता चलता है कि हाँ आप लोग वाकई में वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं, पूरी वीडियो देख रहे हैं और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करते हुए अपने दोस्तों में भी शेयर कर रहे हैं। ठीक है, चलिए हम यहाँ पे जिस बैंक के बारे में बात करेंगे वो पहली जो बैंक है वो है IDFC First Bank Limited. अब IDFC First Bank Limited हम ध्यान दें तो कुछ समय पहले एग्जिस्ट नहीं करती थी, चार पाँच साल पहले दो बैंकों का मर्जर होके ये IDFC First Bank Limited बनी थी, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दें तो ये जो पर्टिकुलर बैंक है basically retail banking, SME banking and corporate banking से जो भी रेवेन्यूज है वो जनरेट करती है। जनरली जब भी हम बैंकिंग सेक्टर या एनबीएफसी सेक्टर के stocks की एनालिसिस करते हैं तो ऐसे में हम सिंपल प्लेन जो हमारे फंडामेंटल पैरामीटर्स होते हैं उनको देखते ही देखते हैं, साथ ही साथ बैंकिंग सेक्टर के जो पैरामीटर्स जैसे कि कैसा रेशियोज, एनपीएज, ये सब भी हम देखते हैं ताकि हमें क्लियरली समझ में आए कि वो पर्टिकुलर बैंक हमारे लिए फ्रूटफुल बैंक हो सकता है आने वाले समय के लिए या नहीं। ठीक है, चलिए तो जैसा कि हमने कहा राइट, आईडीएफसी बैंक और कैपिटल फर्स्ट बैंक इन दोनों को मिला के बनी थी IDFC First Bank और ये दिसंबर 2018 की बात है। 2018 के बाद से IDFC First Bank दो प्रॉफिटेबल रही है लेकिन डिविडेंड नहीं दिया है। कोई भी कंपनी अगर प्रॉफिटेबल होते हुए डिविडेंड नहीं देती है तो उसके पीछे दो रीजंस हो सकते हैं, कंपनी या उन प्रॉफिट को अपने ग्रोथ के लिए इस्तेमाल करना चाहती है, या कंपनी का मैनेजमेंट ये डिसाइड करता है कि नहीं, हमें डिविडेंड पॉलिसी नहीं लानी है, हमें कंपनी में डिविडेंड नहीं देना है अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को। हालांकि जो कंपनियां डिविडेंड देती हैं उससे क्लियर कट हमें ये पता चलता रहता है कि कंपनियां प्रॉफिटेबल हैं तभी डिविडेंड पास ऑन कर रही हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे कस्टमर डिपॉजिट्स की बात करें तो 4.5x ग्रोथ हमें देखने को मिली है दिसंबर 2018 से कस्टमर डिपॉजिट्स में। कस्टमर डिपॉजिट्स बेसिकली वो होता है जैसे कि जो हम पैसा जमा करते हैं राइट बैंक्स में, वही कस्टमर डिपॉजिट्स होता है। बेसिकली यहाँ पे देखें तो 2018 के बाद से, मर्जर के बाद से यहाँ पे 4.5 टाइम्स ग्रोथ हमें देखने को मिली है। और साथ ही साथ ब्रांचेज, नंबर ऑफ ब्रांचेज केवल 206 ब्रांचेज थे 2018 में, और यहाँ पे 4.4x ग्रोथ हमें देखने को मिली है टोटल नंबर ऑफ ब्रांचेज की इंडिया में। और साथ ही साथ लोन एसेट्स में देखें तो 1.8x की हमें ग्रोथ देखने को मिली। कैसा रेशियो देखिए, जैसे कि हम बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स के रेशियोज के बारे में डिस्कशन कर रहे थे राइट, यहाँ पे 8.7 से ग्रो होके 46.8% के आसपास आ चुका है, जो कि एक बहुत ही स्टेबल फिगर है कैसा रेशियो के टर्म्स में बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स के लिए। और यहाँ पे ऑल इन ऑल हम कह सकते हैं कि इस बैंक ने मर्जर के बाद बहुत अच्छे तरीके से ग्रो किया है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे डिपॉजिट्स में ग्रोथ हो रही है, ओवरऑल लोन्स एंड एडवांसेस में ग्रोथ हो रही है, कैसा रेशियो इन्होंने इंप्रूव किया और साथ ही साथ नेट एनपीएज इन्होंने यहाँ पे इंप्रूव किया है। ओवरऑल यहाँ पे ऑपरेटिंग इनकम हमें ग्रोथ होती हुई दिखाई दे रही है इसमें, और साथ ही साथ प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में 36% के आसपास ग्रोथ होती हुई दिखाई दे रही है। रिटर्न ऑन एसेट्स यहाँ पे 1.05% के आसपास है। रिटर्न ऑन इक्विटी इन्होंने करीब करीब 10.67% के आसपास से मेंटेन किया। रिटर्न ऑन इक्विटी जब डीमर्जर हुआ था तो करीब करीब 1% के आसपास हमें देखने को मिल रही थी, तो एक अच्छा खासा इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला है। और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी यहाँ पे 16.73% के आसपास है, जो कि 8-9% के आंकड़े से बहुत ही बेहतरीन फिगर है इन टर्म्स ऑफ ओवरऑल कैसा रेशियो। ठीक है, यहाँ पे अगर हम ओवरऑल मार्केट अपॉर्चुनिटी देखें इंडियन मार्केट कॉन्टेक्स्ट में, तो रिटेल, रूरल और एसएमई लोन्स की प्रोग्रेस अगर हम देखें आने वाले समय में, तो अबाउट 15% CAGR के साथ हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आने वाले समय में इसमें ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। तो ऐसे में बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स में आने वाले समय में हम एक ग्रोथ का एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। अब यहाँ पे ऐसे में अगर हम फंडामेंटल्स देखें IDFC FIRST BANK के, तो आप देखिए कंपनी आपको डिविडेंड नहीं प्रोवाइड कर रही है, कंपनी दो प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि यहाँ पे नेगेटिव है, पेट्रोस्की स्कोर वगैरह हम कंसीडर नहीं करते हैं बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स के लिए। ग्राहम नंबर के आसपास मिल रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी 11%, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड महज 7% का, ये थोड़ा सा कंसर्निंग फैक्टर है। डेट हम हालांकि यहाँ पे 2,01,000 करोड़ का है, बट डेट कंसीडर नहीं करेंगे। डेट टू इक्विटी 7.80 है। जनरली ऐसे स्टॉक्स में हम इन्वेस्टमेंट नहीं करते जिनमें कि डेट टू इक्विटी एक से ज़्यादा होता है, बट बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स में आपको एनपीएच वगैरह देखने को मिलती है, बैड लोन्स होते हैं, लोन्स होते हैं जिनकी वजह से आपको डेट टू इक्विटी एक से ज़्यादा देखने को मिलती है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से ये stock अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ओवरऑल देखें तो industry price to earning ratio से ये stock ज़्यादा दाम पे ट्रेड कर रहा है, but industry price to earning ratio का अगर हम ध्यान दें तो वो भी 12 के आसपास है। तो इंडस्ट्री में ओवरऑल आने वाले समय में ग्रोथ का एक्सपेक्टेशन हम कर सकते हैं। और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे फेस वैल्यू 10 का है, तो यानी कि आने वाले समय में stock स्प्लिट भी हो सकता है। अब देखिए 60,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है इसका, और जो अगली कंपनी हम डिस्कस करेंगे उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन केवल और केवल दस हज़ार ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास है। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि जो कंपनी है आने वाले समय में ग्रोथ के चांसेस इसमें हैं और फंडामेंटल्स भी इसके सॉलिड है, तो ऐसे में ऐसी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करने से हमें रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब यहाँ पे ऐसी कंपनियों का मतलब IDFC First Bank ही है, ऐसा हम बिल्कुल नहीं कह रहे हैं। देखिए stock market की इन्वेस्टिगेशन या एनालिसिस के लिए stocks का एग्जांपल्स लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे हम इन दोनों बैंक्स का एग्जांपल्स लेके आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन से वो पैरामीटर्स होते हैं, कौन से वो फंडामेंटल एस्पेक्ट्स होते हैं जिनको कि हम देखते हैं बैंकिंग सेक्टर के stocks में एनालिसिस करते हुए, और साथ ही साथ ये डिसाइड कर सकते हैं कि वेदर उसमें इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं। ठीक है, यहाँ पे अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें, जून 2023 में 39% के आसपास प्रमोटर्स थे, 31% यहाँ पे पब्लिक थी, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको करीब करीब 27% के आसपास इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा था। दिसंबर 2023 आते आते यहाँ पे थोड़े बहुत प्रमोटर्स कम हुए हैं, but all in all institutions बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। किसी भी stock में अगर प्रमोटर्स 40% से ज़्यादा है और उसमें इंस्टीट्यूशंस 15-20% से ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, तो ऐसे stocks में बिना किसी फंडामेंटल एनालिसिस के, बिना किसी फाइनेंशियल एनालिसिस के हम इन्वेस्टमेंट करने का डिसाइड कर सकते हैं। हालांकि एकमात्र डिसाइडिंग फैक्टर नहीं होता कि हमने देख लिया बहुत अच्छे खासे इंस्टीट्यूशंस हैं और हम गए ब्लाइंडली इन्वेस्टमेंट करने लगे उसमें। ठीक है, चलिए एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे यहाँ पे गिरावट हुई थी, करीब करीब सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास गया था और आर एस I यहाँ पे एक बाइंग इंडिकेट किया था उस पॉइंट पे। और यहाँ पे देखें तो करंटली एक डेथ क्रॉसओवर बनने की कोशिश हो रही है इस पर्टिकुलर stock में एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे। हालांकि एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे इसको देखेंगे तो थोड़े बहुत हमें क्लैरिटी मिलेगी। एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं कि इसमें एक ब्रेकआउट आपको देखने को मिला था, करीब करीब सेवेंटी नाइन एटी रुपीज़ के आसपास ब्रेकआउट सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। तो अभी फ्रेश इन्वेस्टमेंट की यहाँ पे देखा जाए तो गुंजाइश थोड़ी सी कम है। अगर आने वाले समय में ये 95 के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो ऐसे में फ्रेश बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। बट यहाँ पे सिंस हम लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म में ऐसे stocks को फोकस में लेके हम चल सकते हैं। ठीक है, तो ये सब बातें हम आपको सिखा रहे हैं अपने ओवरऑल कोर्सेस में। हमारा जो वेबसाइट है आप उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं, वेबसाइट के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे एक पर्टिकुलर कोर्स भी हमने लॉन्च कर रखा है और इस कोर्स में हम आपको सिखा रहे हैं कि कैसे stock market की ओवरऑल एनालिसिस करते हुए हम अपने लिए एक अच्छी पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर कोर्स में चैप्टर 2 तक की वीडियोज हमने अपलोड की है। आने वाले समय में बाकी चैप्टर्स की वीडियोज हम अपलोड करते जाएंगे। तो जैसे जैसे हम वीडियोज अपलोड करेंगे उन सभी के आपको एक्सेस मिलते जाएंगे। ठीक है, तो इसके लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ ऑफर्स चलते रहते हैं, कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट कूपन्स रहते हैं, उनको भी आप अप्लाई कर सकते हैं कोर्स को बाई करने से पहले। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं इस पर्टिकुलर बैंक के बारे में जो कि है Ujjivan small finance bank limited. अब जैसा कि हमने IDFC First Bank के केस में देखा था, IDFC First Bank एक तरह से देखा जाए तो माइक्रो एंड एसएमईज वगैरह पे फोकस मोर ओवर नहीं करती है, बट यहाँ पे ये कंपनी माइक्रो बैंकिंग कंपनी है और साथ ही साथ micro small and medium enterprise loans भी प्रोवाइड करती है, अफोर्डेबल हाउसिंग लोन्स के साथ ही साथ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस लोन्स भी प्रोवाइड करती है। यहाँ पे ओवरऑल जो two wheeler three wheeler loans होते हैं, लोन्स अगेंस्ट एफडी होता है, ये सब भी प्रोवाइड करते हैं और साथ ही साथ डिपॉजिट से भी ये रेवेन्यू ओवरऑल जनरेट करते हैं। ठीक है, चलिए तो डिसबर्समेंट्स यहाँ पे देखें तो ईयर ऑन ईयर 19% के आसपास ग्रोथ देखी गई है और साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम एनपीएज वगैरह देखें तो एनपीएज में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। डिपॉजिट्स यहाँ पे देख सकते हैं 28% के आसपास से ग्रो हुआ है और साथ ही साथ कैसा रेशियो यहाँ पे 24% के आसपास देखने को मिला है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो केवल 2% के आसपास से ईयर ऑन ईयर प्रॉफिटेबिलिटी की ग्रोथ देखी गई है और साथ ही साथ यहाँ पे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 24% के आसपास है। तो ऑल इन ऑल कहें तो इसके भी पैरामीटर्स जो कि बैंकिंग से रिलेटेड पैरामीटर्स होते हैं वो स्ट्रांग देखने को मिल रहे हैं। हालांकि जो ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी की ग्रोथ है उतनी अच्छी हमें नहीं देखने को मिल रही है इस पर्टिकुलर बैंक की। ठीक है, तो यहाँ पे नेट इंटरेस्ट इनकम 9% के आसपास देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में एक कंसिस्टेंसी हमें देखने को मिल रही है। ठीक, यहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो इंटरेस्ट ऑन लोन से करीब करीब 36% के आसपास इसमें ग्रोथ देखी जा रही है और टोटल जो इनकम है उसमें 39% के आसपास से ग्रोथ देखी जा रही है। हालांकि प्रॉफिटेबिलिटी की बात जब आती है तो केवल 1% के आसपास से हमें ग्रोथ होती हुई दिखाई दे रही है ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी में। ठीक है, इनकम और प्रॉफिट में डिफरेंस रहता है, ये बात हमें एज ए रिटेल इन्वेस्टर समझनी चाहिए। जरूरी नहीं कि हम रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं 1 लाख करोड़ का और हम प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा जनरेट कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। कुछ कंपनियां ऐसी होती है जो कि रेवेन्यू जनरेट करती है, सेल्स जनरेट करती है 1 लाख करोड़ का और उनके एक्सपेंसेस ही 1 लाख करोड़, करोड़ रुपए के आसपास होते हैं, प्रॉफिट नील हो जाता है। तो ये सब बातें भी हमें एज ए रिटेल इन्वेस्टर समझनी चाहिए। ठीक, चलिए Ujjivan small finance bank limited जो है वो पैन इंडिया आपको देखने को मिल जाएगी और आपके आसपास अगर आपको देखने को मिल रही है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपकी लोकेलिटी में Ujjivan small finance bank आपको देखने को मिल रही है या नहीं। ठीक है, चलिए यहाँ पे अगर हम फंडामेंटल्स देखें इस पर्टिकुलर बैंक के तो आपको कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट कर रही है और डिविडेंड यील्ड इसका बेहतरीन है। यहाँ पे कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है। पेट्रोस्की स्कोर हम जैसा कि हमने कहा हम कंसीडर नहीं करते हैं, हालांकि पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है। ग्राहम नंबर के हिसाब से अभी भी सस्ते दाम पे, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 11% का है। यहाँ पे डेट टू इक्विटी 7.8 है, बट डेट को हम कंसीडर नहीं करेंगे। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से ये stock भी अंडर वैल्यू दाम पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो हमने देखा कि दोनों के दोनों बैंक अपने प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ऑल इन ऑल यहाँ पे ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी देखने को लग रही है और साथ ही साथ यहाँ पे फेस वैल्यू भी दस का है, तो आने वाले समय में stock स्प्लिट भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो मार्च 2023 में 74% के आसपास प्रमोटर्स थे, 16% यहाँ पे पब्लिक थी और यहाँ पे आप देख सकते हैं करीब करीब 9% के आसपास आपको इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट देखने को मिला था। दिसंबर 2023 आते आते यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको पब्लिक इन्वेस्टमेंट कम होते हुए दिखाई दे रही है, यहाँ पर डी I Is कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो किसी भी कंपनी में अगर डी I Is कम हो रहे हैं, पब्लिक इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, तो ऐसी कंपनी में थोड़ा सा रिस्की हो जाता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन मेकिंग। ठीक, चलिए यहाँ पे अगर हम टेक्निकल्स देखें तो ये stock चौवालीस रुपए के आसपास तक गया था, उसके बाद से यहाँ पे छप्पन रुपए के आसपास तक गया। एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे आप देख सकते हैं शानदार यहाँ से रिकवरी दी, चौदह रुपए से यहाँ पे आपको करीब करीब पचास रुपए तक गया और ये पचास रुपए का पॉइंट इसका पिछला ऑल टाइम हाई था। तो पिछला ऑल टाइम हाई करीब करीब पचास रुपए का ब्रेक करता है तो ही आने वाले समय में हमें पचहत्तर रुपये सौ रुपये के प्राइसेस देखने को मिल सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे थोड़ा सा stock कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म कंसोलिडेशन जोन में भी जा सकता है। तो आई थिंक यहाँ पे क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा कि दोनों के दोनों stocks कैसे stocks हैं और आने वाले समय के लिए क्या अपॉर्चुनिटी हो सकती है इनमें इन्वेस्टमेंट पर। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर का किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता है हमारी वीडियोज़ में कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सके।